सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, Ram Ram. UP police constable re exam का सटीक कटअप आप सभी के लिए लेके आया हुआ हूं। कटऑफ की वीडियो आपने बहुत देखी होगी, पर ये जो वीडियो आप देखने जा रहे हो, जिस वीडियो में आपको कटऑफ की जानकारी दे रहा हूँ, ये पूरी एक सटीक कटऑफ की जानकारी दे रहा हूँ। जितना नंबर मैं आपको बता दूंगा, अगर उतना नंबर है तो भैया फिर सिलेक्शन कोई भी नहीं रोकने वाला आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल की वाली भर्ती में। इसी के साथ आपका रिजल्ट कब तक आएगा इसकी भी जानकारी इसी वीडियो में मिल जाएगी। तो मेरे दोस्त वीडियो शुरू से तो जरूर देखना, वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इससे आप जितने भी एस्पिरेंट ने अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो क्या करो यार, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर फटाफट मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। वहां पे सारे जितने भी मैं वीडियो के पीडीएफ बना रहा हूँ, सारे पीडीएफ वहां पे अवेलेबल मैं करा देता हूँ। अगर हम लोग यूपी पुलिस कांस्टेबल का कट ऑफ की बात करें तो इससे पहले अगर हम लोग 2019 वाली भर्ती का कट ऑफ देखें तो 2019 में ये देख सकते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो कट ऑफ गया था, ठीक है, वो दोस्तों कितना गया था, तो आप देख सकते हैं जो आपके सामान्य वर्ग है इसका कट ऑफ गया हुआ था 185, ठीक है, 300 नंबर में से अगर 185 में सिलेक्शन हुआ था। इसके साथ अगर हम थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं पिछला वर्ग जो है उसका जो कट ऑफ गया हुआ था 172 गया हुआ था 300 नंबर में से। इसी के साथ दोस्तों अनुसूचित जो जनजाति है इनका जो कट ऑफ गया था 145.39 कट ऑफ गया हुआ था 300 नंबर में से। ये मैं 2019 वाली भर्ती की बात कर रहा हूँ, उस टाइम पे 300 नंबर में से इतना कट ऑफ गया हुआ था, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी के साथ अगर हम लोग एक और जो भर्ती निकाली गई थी जो कि आपके यूपी पुलिस कांस्टेबल की भर्ती थी, जो कि आपके 2018 वाली भर्ती निकाली गई थी, वहां पे अगर हम लोग बात करें यहाँ पे कट ऑफ की तो वहां पे भी 300 नंबर का पेपर हुआ था और 300 नंबर में से जो जनरल का कट ऑफ गया हुआ था वो फाइनल कट ऑफ गया था 225, ओबीसी का जो कट ऑफ गया हुआ था 216 गया हुआ था, एससी का 187 कट ऑफ गया हुआ था और जो दोस्तों हमारे एसटी हैं उनका कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हैं 153 अप्रॉक्स गया हुआ था। और फीमेल की बात करें तो 199 पॉइंट आपके 5 कट ऑफ गए हुए थे। ये आपके 2018 वाली भर्ती की मैं बात कर रहा हूँ। तो अगर दोस्तों 18 और 19 वाली भर्ती का एनालिसिस करें तो हमें एक चीज तो देखने को मिलता है कि यूपी पुलिस कांस्टेबल जो बच्चे आंकड़ा ला के बैठे हैं कि 300 नंबर में से हमारा कट ऑफ 250 नंबर चल जाएगा, कोई बोल रहा है 260 नंबर चल जाएगा, तो इतना हाई भी कट ऑफ नहीं जाता है। अगर इतना हाई कट ऑफ जाना होता तो ये 2018 और 19 वाली भर्ती में आपको पक्का देखने को मिलता। और ये जो 2018 वाली जो भर्ती में आपको बता दूं, इसमें 225 कट ऑफ गए हुए जनरल कैटेगरी के, इसमें नॉर्मलाइजेशन हुआ है आपके 20 से लेकर 30 नंबर तक नॉर्मलाइजेशन हुआ है। बहुत सारे बच्चों का नंबर बढ़ा है और कुछ तो ऐसे भी बच्चे हैं जहां का 19 नंबर, 20 नंबर, यहाँ तक कि 30 नंबर तक नॉर्मलाइजेशन में बढ़ गए हैं। ये 18 वाली भर्ती की बात कर रहा हूँ। इसके बाद अगर 19 वाली भर्ती की बात करें तो यहाँ पे भी आपके नॉर्मलाइजेशन में 20 नंबर से लेके आराम से 25 नंबर तक इंक्रीज हुए थे 19 वाले भर्ती में। तो नॉर्मलाइजेशन का एक बहुत बड़ा गेम आता है पुलिस कांस्टेबल में नौकरी पाने के लिए, तो वो ये नॉर्मलाइजेशन का गेम भी आपको समझना पड़ेगा। इसीलिए जिन बच्चों का नंबर थोड़ा सा कम है वो लोग डीमोटिवेट है और प्रैक्टिस नहीं कर रहे रनिंग की, मेरे दोस्त बाद में आप फंसने वाले मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जब नॉर्मलाइजेशन का गेम निकल के आपको सामने आएगा तो आपका कम नंबर होगा, वो नंबर इंक्रीज हो जाएगा और फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उस टाइम पे आपका रनिंग में आप फेल हो जाओगे और सिलेक्शन पाते पाते आप रह जाओगे। ये बहुत बड़ी चीज है। तो इसीलिए भैया दोस्त सिलेक्शन पाते पाते रहना नहीं, सिलेक्शन पाना है।
अगर मैं अब की बार वाली भर्ती की बात करूं तो मैं जो आपको कटअप बता रहा हूं, इस कटअप के बारे में सारी जानकारी इस वीडियो आपको देने वाला हूं। वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखना, वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। 2024 में जो दोस्तों यूपी पुलिस कांस्टेबल की भर्ती का री एग्जाम हुआ है, इसका भैया अगर हम लोग कट ऑफ की बात करें तो यूआर का 200 से लेकर 208 नंबर है, तो फिर आप पूरा तैयार हो जाओ, आपका सिलेक्शन होगा, कोई भी रोकने वाला नहीं है। ओबीसी से बिलोंग करते हो 190 से 199 के बीच में अगर आपका नंबर आ रहा है तो तैयार रहो। इसके बाद अगर हम लोग ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो आप ईडब्ल्यूएस में देख सकते हो 197 प्लस आपका नंबर है, तो फिर भैया सिलेक्शन कोई रोकने वाला नहीं है। इसी कैटेगरी की बात करें तो एक सौ अस्सी में से 188 अगर आपका स्कोर आ रहा है, इनके बीच में है, तो आप तैयार हो जाओ, आपको कंफर्म यहाँ पे बुलाया जाएगा। ये मैं मेल कैंडिडेट्स की बता रहा हूँ, मैं आपको पहले बोल दूं। और जितने भी हमारे एसटी कैंडिडेट्स है उनका 155 से लेकर 160 के बीच में है, तो भैया आप लोग तैयार हो जाओ। अब ये जो आपको मैं स्कोर बता रहा हूँ ये तो आपका ऐसे ही स्कोर है, ठीक है। इसमें नॉर्मलाइजेशन का भी गेम होना है। अब नॉर्मलाइजेशन में कितना कितना नंबर बढ़ सकता है, तो नॉर्मलाइजेशन में आपका 10 नंबर से लेके 30 नंबर तक इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि प्रीवियस ईयर में जितनी भर्ती है, चाहे वो 2018 वाली भर्ती हो, इसके बाद या तो 2019 वाली भर्ती हो, हर भर्ती में नॉर्मलाइजेशन का बहुत बड़ा रोल रहा है। इसी के चलते मैक्सिमम बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, तो नॉर्मलाइजेशन का रोल इसमें भी रहेगा। तो ये अगर मैं बता रहा हूँ, अगर आप यूआर कैंडिडेट्स हो, आपका 200 से लेकर 208 नंबर नहीं आ रहा है, आपका नंबर है 190, फिर भी आप तैयारी में लग जाओ फिजिकल की, आप रनिंग करो, क्या भरोसा नॉर्मलाइजेशन आपका नंबर बढ़ जाए। जो ओबीसी कैंडिडेट्स है उनका स्कोर नहीं आ रहा है, 190 से 199 के बीच में आपका स्कोर नहीं है, आपका स्कोर 180 ही है, मैं बता रहा हूँ, एक डेफिनेशन में बता रहा हूँ, आपका स्कोर सोच लो 180 है, 180 है, फिर भी नॉर्मलाइजेशन में अगर आपका 10 नंबर या 20 नंबर बढ़ गए तो फिर तो नौकरी हो जाएगा ना, तो आप तैयारी लगो। तो अगर मैं जितना आपको ये स्कोर बता रहा हूँ इसमें से अगर आपका 10 नंबर कम भी है, ठीक है, माइनस में बता रहा हूँ, 10 नंबर कम भी है इस सारे स्कोर में से, फिर भी आप तैयारी में लग जाओ, रनिंग की प्रैक्टिस आप स्टार्ट कर दो। अगर हम लोग इसके रिजल्ट डेट की बात करें कि आपका रनिंग कब तक होगा, रिजल्ट कब तक आएगा, तो रिजल्ट डेट की भी आपको जानकारी दे रहा हूं। कल आप देख सकते, ये देख सकते हैं ऑफिशियल ट्वीट है, और इस ट्वीट में साफ साफ बताया गया है कि मुख्यमंत्री कार्यालय के अनुसार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने निर्देश दिया है कि परिणाम इसी महीने के अंत तक घोषित किया जाए। परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वो परिणाम की घोषणा के लिए नियमित रूप से आधिकारिक वेबसाइट पर जांच करते रहें। तो दोस्तों इसमें साफ साफ बताया गया कि मुख्यमंत्री कार्यालय, ठीक है, उसमें उसके निर्देशानुसार इसी महीने के लास्ट तक, ठीक है, आपका रिजल्ट घोषित हो सकता है, पूरे पूरे चांसेस हैं, मतलब अक्टूबर महीने के लास्ट तक। आज अक्टूबर का आपका हो गया है, कितना तारीख है आज, शायद अक्टूबर 24 तारीख है, सोच लो अक्टूबर 31 तारीख के भीतर आपका रिजल्ट कभी भी जारी हो सकता है, मतलब किसी भी क्षण आपको खुशखबरी मिल सकती है। तो अगर आप रनिंग की प्रैक्टिस नहीं करोगे, तो फिर भैया वही हाल हो जाएगा किस टाइप का, एसएससी जीडी वाला। एसएससी जीडी में देखिएगा कितने मैक्सिमम कैंडिडेट्स हैं जो कि रनिंग में फेल हो रहे थे, वही आपका हाल हो जाएगा, क्योंकि इसमें तो साफ साफ बताया गया कि इसी महीने के अंत तक आपका रिजल्ट घोषणा कर दिया जाएगा। तो भैया वो आप सोचो कि अब आपका इसी महीने के अंत तक रिजल्ट घोषणा हो गया, आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, तो फिर आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा सिलेक्शन, क्योंकि बिना मेहनत किए सिलेक्शन नहीं होता है। तो मैंने आपको जो रिजल्ट का आंकड़ा दिया ये एक सटीक आंकड़ा है, ठीक है। और इससे अगर दस नंबर कम भी है तो भैया तैयारी में लग जाओ, रनिंग का प्रैक्टिस करो, बात बाकी और किसी की बात सुनने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे यूट्यूबर बहुत टाइप के आपको कटअप बताएंगे, उस टाइम में आपको डीमोटिवेशन लगेगा कि हमारा नहीं हो पाएगा, ऐसा है वैसा है, तो डीमोटिवेशन का शिकार नहीं होना है, आपको मेहनत करनी है। सिलेक्शन हो या ना हो ये तो किस्मत की बात है, अगर आप मेहनत भी ना करो तो ये तो गलत बात है। तो मेहनत करनी है, बिना मेहनत किए मेरे दोस्त सिलेक्शन नहीं होगा, मैं आपको पहले से ही बोल रहा हूँ। आपको मेहनत करनी पड़ेगी, जी और जान लगाना पड़ेगा कि आपकी तरह बहुत अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है और बहुत अभ्यर्थी ऑलरेडी इसकी तैयारी कर रहे होंगे। अगर आपका भी नाम आता है सिलेक्शन लिस्ट में और आप तैयारी नहीं करते तो बाद में आपका सिलेक्शन नहीं होगा, और सिलेक्शन नहीं होने के कारण जो आपको दुख होगा क्योंकि भैया मेरा तो दस नंबर कम था, एक सौ नब्बे स्कोर था, लेकिन नॉर्मलाइजेशन में मेरा तीस नंबर बढ़ गया और हमने प्रैक्टिस ही नहीं की, मेरा तो दो सौ बीस नंबर हो गया था नॉर्मलाइजेशन होके, लेकिन हमने प्रैक्टिस नहीं की, हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो बाद में पछताए कुछ फायदा नहीं है। अब पछतावे होत का जब चिड़िया चुग गई खेत, तो बाद में नहीं पछताना है, अभी से मेहनत करनी है। रनिंग का प्रैक्टिस में जान लगा, ज्यादा टाइम नहीं बचा, बहुत जल्दी आपका रिजल्ट आ रहा है और रिजल्ट आने के साथ ही आपका रनिंग स्टार्ट हो जाएगा। और ये जितना भी स्कोर है, इतना स्कोर वालों का सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट कंफर्म है, किसी का बाप आपका सिलेक्शन नहीं रोकने वाला। बस तैयारी करनी है दृढ़ संकल्प के साथ। वर्दी आप सभी का इंतजार कर रही है पुलिस कांस्टेबल का। आपने जो मेहनत की है उस मेहनत का आपको फल मिलेगा, कोई भी आपके मेहनत का रत्ती भर भी दोस्तों नहीं चुरा सकता है। तो रिजल्ट इसी महीने के लास्ट तक आ सकते हैं, इसका ट्वीट आपने ऑफिशियली देख लिया है। इस साथ कटऑफ आपका ये रहेंगे जो मैंने आपको कटऑफ यहाँ पे बता दिया है। अब बात बाकी और कुछ भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझे कमेंट कर देना। मेहनत करनी है मेरे दोस्त, अगर आपको वर्दी पाना है पुलिस कांस्टेबल की भर्ती में तो मेहनत करनी पड़ेगी, जी जान लगाना पड़ेगा। मुझे पता है रनिंग करने का मन नहीं कर रहा होगा, पैर दर्द दे रहा होगा, सीम पेन कर रहा होगा, मन बोल रहा होगा कि नहीं छोड़ देते हैं यार, बाद वाली भर्ती में देख लेंगे, लेकिन मैं बता रहा हूँ फिर मौका बार बार नहीं मिलेगा, ठीक है। ये भर्ती आई थी कितने दिन के बाद आई थी, इसके बाद जो भर्ती आने वाली है तो नई भर्ती आपके सब बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन इस भर्ती में जो ए इलेक्शन मिला है, दूसरी वाली भर्ती में इलेक्शन मिलेगा नहीं मिलेगा। नाइन्टी परसेंट बच्चे ओवरेज हो जाएंगे और फिर आपको वर्दी पाने का जो सपना है वो अधूरा रह जाएगा। इसीलिए उस सपने को पूरा करो, जी और जान के साथ मेहनत करो। वर्दी आप सभी का इंतजार कर रही है आपकी बार पुलिस कांस्टेबल का, पूरा जान ला के मेहनत करना है और एक सीट तो आपका रखा हुआ है, अगर आप शिद्दत से मेहनत करो तो मुझे कंफर्म यकीन है कि आपका सिलेक्शन होगा। बस शिद्दत से मेहनत करनी है और तैयारी में बिल्कुल पीछे नहीं हटना है। वर्दी वर्दी वर्दी, बस वर्दी को प्राप्त करना है और दोस्तों कुछ नहीं। तो बात बाकी सारी जानकारी दे दी है, कुछ भी डाउट रह गया कमेंट खुला आप मुझे कमेंट कर देना। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसे इन्फॉर्मेटिव साथ। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत, लव you मेरे सारे भाइयों को।